हेलो दोस्तों, welcome to this amazing platform top ten classes. तो आज की वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं प्यारे बच्चों कक्षा नौ के विज्ञान की, वो भी आज की टॉपिक क्या है, दूरी और विस्थापन। दूरी और विस्थापन के बारे में जानेंगे। What is distance, what is displacement, यानी डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है। तो प्यारे बच्चों, इस टॉपिक को जानने से पहले जल्दी से जल्दी से इस क्लास को शेयर कर दीजिएगा प्यारे बच्चों, और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे प्यारे बच्चों। चलिए आपकी क्लास को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम को गंवाए। तो पहला टॉपिक है, आज की टॉपिक क्या है, दूरी। यानी सबसे पहले हम लोग जानेंगे डिस्टेंस क्या होता है, दूरी क्या होता है, तो विस्थापन क्या होता है। दोनों चीज़ों को एक चित्र के माध्यम से समझेंगे प्यारे बच्चों। तो एक छोटा सा चित्र, एक छोटी सी समझाने की जो आपकी विधि, हमारी जो विधि है वो आपको ज़रूर समझ में आएगा प्यारे बच्चों। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, देखिएगा हम आपको क्या बताना चाहते हैं। ए बी सी डी, ये ए, यहाँ क्या है, ए है, ए का ये घर है। क्या है प्यारे बच्चों, ये ए का यहाँ घर है, ध्यान समझिएगा, ए का ये क्या है, घर है। और ये जो सी है ना, वो क्या है, स्कूल है। यहाँ सी पर क्या है, स्कूल है। प्यारे बच्चों ध्यान से समझिएगा था, सी पर क्या है, स्कूल है। आगे ध्यान समझिएगा, जो ये ए है ना, ए पर यहाँ पर ए जो है, ए नाम का कोई लड़का है, वो ए नाम का कोई एक लड़का है, ध्यान से, ये ए नाम का कोई लड़का है, ठीक। अब ये क्या करता है, सबसे पहले तो ए से बी पे जाता है, फिर बी से सी पे जाता है, तो सी पर इसका स्कूल पड़ता है, यहाँ स्कूल है तो यहाँ पहुँच गया प्यारे बच्चों, ध्यान समझिए, ये स्कूल है, ए से सी गया। फिर क्या करता है, दोबारा इस रास्ते से नहीं जाता, बल्कि कहाँ से जाता है, डी से जाता है, फिर सी से जाता है, तो प्यारे बच्चों फिर स्कूल पहुँचता है। अगली बार क्या करता है ये, अगली बार ए ऐसे जाता है, अगली बार ये ऐसे जाता है, फिर उसके बाद अगली बार इस रास्ते का क्या नाम दिया, ई नाम दे दिए, क्या नाम दे दिए, ई। और फिर अगली बार क्या गया, ए ऐसे गया, इस रास्ते का क्या नाम दे दिए, एफ। जा तो स्कूल ही रहा, अपने घर से स्कूल ही जा रहा है, पर रास्ते बदल करके जा रहा है। और एक बार लास्ट जो है वो कहाँ से गया, ए एकदम ऐसे गया, ऐसे वाली लाइन पे, ध्यान समझिएगा, इस वाली लाइन पे ए एफ जी हो गए। अब आप समझिए ये हम आपसे क्या कहना चाह रहे हैं प्यारे बच्चों। आइए आज हम आपको यहाँ दूरी और विस्थापन आपके जरूर क्लियर कर देंगे प्यारे बच्चों, एकदम सरल और एकदम अच्छे से भाषा में। आइए ध्यान से देखिए, ये कोई एक लड़का है, वो अपने घर से निकलता है। कहाँ से निकलता है? घर से। कहाँ से निकलता है? घर से। घर से जब निकलता है तो ए से बी जाता है। पहली बार में ए से बी जाता है, बी से सी में जाता है, बी से सी जाता है, यानी जो उसका पथ, जो उस, वो जा रहा है उसका रास्ता क्या है? ए बी सी। एक बार वो कितना गया? ए बी सी गया। तो ये जो ए बी सी है, ये जो इसकी लंबाई है, इस लड़के के द्वारा ये जो मार्ग की लंबाई तय कर रहा है ना, वो मार्ग की लंबाई ही क्या कहलाती है? दूरी कहलाती है। एक बार फिर से समझिएगा प्यारे बच्चों, एक लड़का है, वो अपने घर से ए से बी, बी से सी, सी पर स्कूल है उसका, तो इस रास्ते से गया, ऐसे गया, फिर ऐसे गया, तो ये जो रास्ता तय किया, ये तय की गई जो रास्ता है, तय की गई जो रास्ते की लंबाई है, वो लंबाई ही क्या कहलाती है? दूरी कहलाती है। ये पहला केस हुआ। जब दोबारा गया तो दोबारा वो जो है इस रास्ते से गया, ए से डी गया, डी से सी गया, ए से डी, डी से सी, तो ए ये, ये इतनी दूरी A D C, A D C ही क्या कहलाएगी? दूरी कहलाएगी प्यारे बच्चों। क्या कहलाएगी? दूरी कहलाएगी। आगे ध्यान समझिएगा। फिर जब तीसरी बार वो स्कूल गया तो ए से ई गया, फिर ई से सी गया, यानी जो अब ए ई सी, ए ई सी क्या कहलाएगी? दूरी कहलाएगी। यानी ये जो मार्ग की लंबाई तय की है ये क्या कहलाता है? दूरी कहलाता है। क्या कहलाता है? दूरी कहलाएगी। फिर दोबारा जब वो गया ए से एफ, एफ से गया सी, तो ये ए एफ सी क्या कहलाता है? दूरी कहलाता है। और तीसरे लास्ट बार जब वो डायरेक्ट ए से जी, जी से सी गया, तो ये ए जी सी जो होगा वो भी क्या कहलाती है? दूरी कहलाती है प्यारे बच्चों। तो आप अगर देखना चाहोगे तो यहाँ आपको देखने को मिल रहा होगा, यदि हम मान ले ये 10 मीटर रहा होगा और ये भी 10 मीटर रहा होगा, तो पहली बार जब ए से बी, बी से सी गया था तो वो 20 मीटर, फिर जब ए से डी गया और डी से सी गया तो ये भी 10 मीटर, ये भी 10, तो अगली बार भी 20 मीटर तय किया। अब जब आपने ए से सी गए तो मान लेते हैं ए से सी ये 15 मीटर रहा होगा, ठीक प्यारे बच्चों, ये भी आपके 15 मीटर रहे होंगे, इनको मान लेते हैं ये 10 मीटर रहे होंगे प्यारे बच्चों। तो ए से सी पे गया तो वो 15 मीटर दूरी तय किया, फिर ए से सी, ए से एफ और सी गया तब भी 15 मीटर दूरी तय किया। पर जब वो ए से जी गया और जी से सी गया तब वो देख रहे हैं कि वो 10 ही मीटर दूरी तय किया, यानी प्यारे बच्चों जो ये न्यूनतम दूरी है, सी तक जा ही रहे हो, सी तक ये भी रास्ता पकड़ के, ये भी रास्ता पकड़ के, तो ये जो न्यूनतम दूरी है प्यारे बच्चों, वो न्यूनतम दूरी क्या कहलाती है? विस्थापन कहलाती है। क्या कहलाती है प्यारे बच्चों? विस्थापन कहलाती है। ये तो रहा हमने आपको ग्राफ के माध्यम से समझाया प्यारे बच्चों कि यानी एक स्थान से चले हो जहां तक जा रहे हो प्यारे बच्चों, तय की गई मार्ग की लंबाई ही क्या कहलाती है? दूरी कहलाती है। प्यारे बच्चों ध्यान से समझिएगा, किसी गतिमान वस्तु द्वारा, किसी गतिमान लड़के द्वारा तय की गई मार्ग की लंबाई ही क्या कहलाती है? दूरी कहलाती है। तो उम्मीद करते होंगे प्यारे बच्चों ये ग्राफ आपको जरूर समझ में आया होगा। तो आइए हम लोग लिख लेते हैं दूरी क्या होती है। कुर्सी लगा के अरे बैठा कर यार, देखा कर जैसे ब्लरिंग व्लरिंग हो जाता था। चलिए तो इसको मूव करते हैं हम लोग। आइए अब दूरी लिखते हैं, दूरी क्या है, डिस्टेंस क्या है। दूरी तो हेडिंग का नाम बनाएंगे दूरी, जिसकी इंग्लिश होती है D I S T A N C E, ठीक, डिस्टेंस यानी दूरी क्या होती है प्यारे बच्चों। तो ध्यान से समझिएगा दूरी क्या होता है। दूरी में हम लोग लिखेंगे, क्या लिखेंगे, हमने बताया ना अभी, लड़का गतिमान था, क्या था, गतिमान था, स्कूल तक जा रहा था। तो स्कूल तक जाने में जो सड़क की लंबाई थी, तो जो सड़क की लंबाई थी वही क्या कहलाया, दूरी कहलाया। तो यानी हमको यहाँ डिफिनीशन मिला, क्या मिला, किसी गतिमान वस्तु द्वारा, किसी गतिमान वस्तु द्वारा, किसी गतिमान वस्तु द्वारा तय की गई, तय की गई पथ की लंबाई, पथ की लंबाई, तय की गई पथ की लंबाई ही दूरी कहलाती है, दूरी कहलाती है। प्यारे बच्चों हमने क्या बताया कि जो कोई भी गतिमान वस्तु रहेगा वो जितना पथ की लंबाई तय करेगा वो पथ की लंबाई ही क्या कहलाएगी, दूरी कहलाती है। प्यारे बच्चों क्या कहलाती है, दूरी कहलाती है। तो प्यारे बच्चों इसके कुछ पॉइंट हैं वो हम लोग जान लेंगे। जैसे कि सबसे पहला पॉइंट क्या होता है प्यारे बच्चों, जो दूरी होती है, दूरी जो होती है वो एक कौन सी राशि होती है, अदिश राशि होती है। कौन सी राशि होती है, एक अदिश राशि होती है। यानी इसके द्वारा इसे केवल किसकी आवश्यकता पड़ती है, परिमाण की आवश्यकता पड़ती थी। ये कौन सी राशि होती है प्यारे बच्चों, अदिश राशि होती है। अगला पॉइंट क्या है, जो दूरी होती है जो प्यारे बच्चों जो दूरी होती है इसका मात्रक, इसे किसमें मापते हैं, तो दूरी का मात्रक जो होता है वो क्या होता है, मीटर होता है। क्या होता है प्यारे बच्चों, मीटर होता है। क्या होता है, मीटर होता है। अगली पॉइंट क्या लिखेंगे, दूरी जो होती है, दूरी प्यारे बच्चों सदैव क्या होती है, धनात्मक होती है। सदैव क्या होती है, धनात्मक होती है। यानी प्यारे बच्चों इनके कहने का मतलब है कि जो दूरी होगी वो कभी शून्य नहीं हो सकती, कभी ऋणात्मक नहीं हो सकती प्यारे बच्चों। क्यों? क्योंकि दूरी जो है आप कुछ ना कुछ तय करोगे। हाँ, शून्य हो सकती है प्यारे बच्चों, जब आप चलोगे नहीं तो दूरी शून्य होगी, दूरी धनात्मक होगी, पर दूरी कभी ऋणात्मक नहीं होगी। कुछ न कुछ तो दूरी चलोगे ही चलोगे, तो दूरी धनात्मक होती है, ये लिख लिए। दूरी का मात्रक मीटर होता है प्यारे बच्चों। फिर अब अगला टॉपिक, अगला पॉइंट क्या जानते हैं, अगला पॉइंट क्या जानते हैं प्यारे बच्चों, कि जो दूरी होता है, जो दूरी होता है वो विस्थापन से बड़ा, विस्थापन के बराबर, विस्थापन के बराबर वह क्या होता है, बड़ा होता है। प्यारे बच्चों ध्यान से समझिएगा, हमने क्या बताया, दूरी जो होता है वो विस्थापन के बराबर और बड़ा हो सकता है, परंतु छोटा कभी नहीं होगा। प्यारे बच्चों ये पॉइंट याद करने वाली बातें हैं। दूरी क्या है, अदिश राशि है, इसका मात्रक क्या होता है, मीटर होता है। यह सदैव धनात्मक होती है और ये विस्थापन के बराबर वह बड़ा होती है, पर कभी छोटा नहीं हो सकती प्यारे बच्चों। तो इस प्रकार आपकी जो ये दूरी है वो आपकी जो दूरी की टॉपिक है प्यारे बच्चों वो आपके क्लियर हो जाते हैं। क्या आपको समझ में आया है? अगर समझ में आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट को झोंक दीजिएगा कि सर जी समझ में आ गया, आज के बाद नहीं भूलने वाले हैं प्यारे बच्चों। और भूलोगे तो एक बार मुझे याद कर लीजिएगा, यानी वीडियो को देख लीजिएगा, ठीक। अब हम लोग चलते हैं दूसरी टॉपिक के बारे में। आज की दूसरी टॉपिक क्या है, डिस्प्लेसमेंट यानी विस्थापन। विस्थापन क्या होता है उसको जानेंगे। आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अगली टॉपिक क्या है, विस्थापन। क्या है, विस्थापन, जिसकी इंग्लिश क्या होती है, डिस्प्लेसमेंट। ठीक प्यारे बच्चों, डिस्प्लेसमेंट जिसे आप लोग क्या कहते हो, विस्थापन कहते हैं। आइए जान लेते हैं विस्थापन क्या होता है प्यारे बच्चों। जैसे आपने क्या कहा कि जैसे ये एक छोर हो गया, अभी तो ग्राफ के माध्यम से हमने आपको समझाया था, थोड़ा सा कम वहां समझाए थे, ए हो गए, फिर चर्चा की बी से, तो आपको जाना तो बी पे है, जाना किस पे है, बी पे जाना है। तो प्यारे बच्चों चाहे आप ए बी तक आपको जाना है, चाहे आप ए ऐसे करके जाओ, ऐसे करके जाओ, ऐसे करके जाओ, ऐसे करके जाओ, चाहे जैसे जाओ, आपका जो विस्थापन होगा ना वो यहाँ से लेके यहाँ तक, यानी शुरू कहाँ से किए हो अंत में कहाँ हो, उनको मिलाने वाली सीधी रेखा ही क्या कहलाती है, विस्थापन कहलाती है। ध्यान से समझिएगा, आप कहाँ से कहाँ तक आए, कहाँ से कहाँ घूमते आए, वो मुझसे निर्भर नहीं करने वाला है। घर से निकले अपने यूट्यूब के चैनल पे आए तो वो घर से और यूट्यूब के चैनल के बीच की दूरी, अब यूट्यूब के चैनल पे थोड़ा आओगे प्यारे बच्चों, आप लोग घर से निकले, मोबाइल उठाए, मोबाइल को लेकर कितनी दूरी पर पढ़ रहे हैं, वो आपकी क्या कहलाती है, डिस्प्लेसमेंट। वो छोड़ दे, सब थोड़ी सी हो जाता है। आप दूसरा एग्जाम्पल पकड़िए, क्या करना है, देखो भाई साहब एक ट्रेन चल रही थी या एक कार ही मान लेते, ट्रेन उतना लंबा हम लोग नहीं बनाएंगे, एक कार बना लेते। क्या बना लिए, कार। कार के दो ठो पैर होते हैं, नहीं कार के चार पैर होते हैं भाई साहब, दो ठो पैर उसके पीछे है ना। तो अब ये जब कार यहाँ से चलना स्टार्ट हुई, तो जब ये कार चली तो मान सकते हैं कि कार चली थी जम्मू कश्मीर से। कहाँ से चली थी, जम्मू कश्मीर, जानते होंगे ना जम्मू कश्मीर क्या है। अब जब ये जम्मू कश्मीर से चली तो मस्त रोड है, चलते चलते ऐसे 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 स्प्रिंग लगा था इस पे। अब ये कार ऐसे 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 करते करते चलते चलते अब ये घूम फिर के पहले यहाँ देखिएगा रोड को जो है ये ऐसे करके पहले जम्मू कश्मीर से निकली, फिर जम्मू कश्मीर से होते हुए जो है आई दिल्ली। कहाँ आई भैया, दिल्ली, ठीक, तो दिल्ली आ गई। फिर दिल्ली से कहाँ आ गई भैया भाई साहब, ये आ गए दिल्ली से एमपी मध्य प्रदेश। फिर मिला जुला के मध्य प्रदेश से आ गए यूपी। कहाँ आ गए, यूपी। तो भाई साहब आपसे पूछा गया कि जम्मू कश्मीर और यूपी के बीच की जो दूरी होगी, इनकी जो बीच की दूरी है यही क्या कहलाएगी, इस वस्तु का, इस कार का विस्थापन कहलाएगा, न कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी, न तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी। क्यों? क्योंकि विस्थापन बताया शुरू कहाँ से किए हो, अंत में कहाँ हो, वो मुझ पे वो निर्भर है विस्थापन। यानी शुरू जम्मू कश्मीर से किए थे, अंत में घूम के आए कहाँ है, उत्तर प्रदेश। तो प्यारे बच्चों जम्मू कश्मीर और उत्तर प्रदेश के बीच की न्यूनतम दूरी को ही क्या कहते हैं, विस्थापन कहते हैं। यानी किसी वस्तु की अंतिम पोजीशन, अंतिम स्थिति और प्रारंभिक स्थिति के अंतर को क्या कहते हैं, विस्थापन कहते हैं। प्यारे बच्चों जरा सा भी अगर आप लोगों को आपके इस सरजी पर आ रहा होगा दया, तो आप देख सकते हैं प्यारे बच्चों आप लोगों के लिए हम लोग कितनी मेहनत करते हैं। और आप लोग केवल एक लाइक और एक शेयर करना रहता है, सब्सक्राइब करना रहता है, और करने में एक मिनट से कम समय लगते हैं, वो भी आप लोग नहीं करते प्यारे बच्चों। अपना काम बनता भाड़ में जाए, जनता, ये मत करना प्यारे बच्चों। हम आप लोगों के लिए मेहनत करते हैं तो आप लोगों का एक लाइक और शेयर और सब्सक्राइब से कुछ जाता नहीं प्यारे बच्चों, तो जो नहीं किए होंगे वो कर दीजिएगा। आइए हम लोग अपने टॉपिक को कंटिन्यू करते हैं, नहीं तो कहोगे सर बकवास कर रहे हैं। बकवास नहीं करेंगे हम लोग, चर्चा किए थे तो बातें समझ में आ गई होंगी, तो लिख लेते हैं डिस्प्लेसमेंट क्या होता है। क्या लिखेंगे? जम्मू कश्मीर अंतिम स्थिति थी ना, नहीं यूपी अंतिम स्थिति थी। तो किसी वस्तु की अंतिम, किसी वस्तु की अंतिम स्थिति व प्रारंभिक, अंतिम स्थिति व प्रारंभिक स्थिति के बीच की न्यूनतम दूरी को, बीच की न्यूनतम दूरी को विस्थापन कहते हैं। क्या कहते हैं? विस्थापन कहते हैं। के बीच की न्यूनतम दूरी को क्या कहते हैं? विस्थापन कहते हैं प्यारे बच्चों। तो यानी यहाँ फार्मूला एक निकल के आता है, विस्थापन बराबर, विस्थापन बराबर अंतिम स्थिति, अंतिम स्थिति, अंतिम स्थिति माइनस प्रारंभिक स्थिति। कौन सी स्थिति? प्रारंभिक स्थिति। अंतिम स्थिति और प्रारंभिक स्थिति के बीच की न्यूनतम दूरी को क्या कहते हैं? विस्थापन कहते हैं। तो एक परिभाषा हम लोग और बता सकते हैं, क्या? अंतिम स्थिति और प्रारंभिक स्थिति के बीच के अंतर को, अंतर यानी माइनस के बीच के अंतर को क्या कहते हैं? विस्थापन कहते हैं। क्या बता सकते हैं? अंतिम स्थिति और प्रारंभिक स्थिति के बीच के अंतर को क्या कहते हैं? विस्थापन कहते हैं। बातें समझ में आई? अब आइए कुछ पॉइंट हैं, इनको जानते हैं। तो विस्थापन, दूरी एक अदिश राशि थी, पर विस्थापन क्या होता है? एक सदिश राशि होता है। विस्थापन क्या होता है? एक विस्थापन एक क्या है? सदिश राशि है। क्या है प्यारे बच्चों? एक सदिश राशि है। अगला पॉइंट, इसका भी मात्रक क्या होता है? मीटर होता है। तो जैसे दूरी का मात्रक मीटर होता है, ये भी एक दूरी है, इसका मात्रक क्या होता है? मीटर होता है। इसका मात्रक क्या होता है? मीटर होता है। ये बातें समझ में आई प्यारे बच्चों? ध्यान से समझिएगा। अगला पॉइंट क्या है? विस्थापन जो होता है, विस्थापन शून्य भी होता है, क्या होता है? शून्य, धनात्मक भी होता है और क्या होता है? ऋणात्मक भी होता है, ऋणात्मक भी होता है। तो प्यारे बच्चों यानी विस्थापन धनात्मक, ऋणात्मक और शून्य दोनों होते हैं प्यारे बच्चों, तीनों होते हैं सॉरी। अगला पॉइंट क्या है प्यारे बच्चों? जो विस्थापन होता है, जो विस्थापन होता है वो पथ पर निर्भर नहीं करता, पथ पर निर्भर नहीं करता है। तो प्यारे बच्चों इस प्रकार आपका ये जो विस्थापन होता है वो कंप्लीट रूप से क्या हो जाता है? समाप्त हो जाता है प्यारे बच्चों। अगर आज की क्लास में किसी भी टॉपिक पर, किसी भी डाउट पर अगर आपको जरा सा भी डाउट उत्पन्न होता है प्यारे बच्चों, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। आई होप वीडियो आप सभी को जरूर पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे प्यारे बच्चों। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। थैंक यू प्यारे बच्चों।